अस्सलाम वालेकुम a very warm welcome to my channel cooking and baking with Irsa. उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और मेरी रेसिपी का वेट कर रहे होंगे।
कह रही हूँ दादा ऊपर से आते हैं ना
आज हम बनाने जा रहे हैं जी सर्दियों की स्पेशल वेजिटेबल गाजर और उससे गाजर का मुरब्बा बनाने जा रहे हैं, जो कि बहुत हेल्दी और बहुत ही मज़े का बनता है।
फिर जाना फिर जाना की चीज़ी खा हम्म।
सर्दियों में गाजर और गाजर से फ़ायदा ना उठाया जाए तो ये हो नहीं सकता। तो आज हम गाजर से फ़ायदा उठाने जा रहे हैं और बनाने जा रहे हैं जी गाजर का बहुत ही मज़े का मुरब्बा। तो चलें देखते हैं झटपट सी रेसिपी कैसे बनाई जाती है। मैंने वन एंड हाफ़ के जी गाजर लिया, उन्हें मैंने अच्छे से पील ऑफ कर लिया, वॉश कर लिया, कट कर लिया। मैंने एक एक गाजर को मतलब साइज़ के अकॉर्डिंग कुछ के तीन पीसेस किए हैं, कुछ के चार पीसेस किए हैं। तो ये देखिए जी, ये मैं आपको पीसेस दिखा रही हूँ, ठीक है। ये वॉश करके मैंने इसमें डाल लिया। वन एंड हाफ़ के जी गाजर थी, उसमें मैंने हाफ़ के के जी डाला है चीनी और दो ग्लास पानी डाले हैं और मैंने इसको रख दिया। और साथ तीन से चार अदद मैंने इसमें छोटी इलायची डाली है और एक आपने लेमन स्क्वीज़ करना है। अच्छा, लेमन से क्या होता है कि इस क्योंकि मुरब्बा एकदम से तो खाया नहीं जाता है, तो इसकी जो है ज़िंदगी भर जाती है। मींस आप इसको ज़्यादा देर तक स्टोर कर सकते हैं। प्लस इसका कलर भी ख़राब नहीं होता है, गाजर का फ्रेश सा कलर रहता है, ठीक है। तो ये आपने इसमें ऐड कर देनी है और गाजर अपना भी पानी छोड़ेगी और चीनी का भी पानी होगा। तो ये तकरीबन आपने हल्की आंच पे ना इसको दो घंटे के लिए पकने के लिए छोड़ देना है। दो से ढाई भी लग सकते हैं, तीन भी लग सकते हैं, डिपेंड्स ऑन the गाजर के गाजर कितना टाइम ले रही है पकने के लिए। जैसे ही ये सॉफ्ट हो जाएगी और इसका शीरा थोड़ा सा थिक हो जाएगा और जो शीरे का टेस्ट है ना वो अंदर तक चला जाएगा, तो it means कि हमारी जो है वो गाजर रेडी हो जाएगी। ये देखिए यहाँ पे तकरीबन इसको डेढ़ घंटा, डेढ़ से दो घंटे हो गए थे पकते हुए, लेकिन अभी भी ये रेडी नहीं है। और मेरी, मेरे गाजर के मुरब्बे को ना जो मैंने ये बनाया इसको लगे थे ढाई घंटे,
सॉक्स के बगैर ही मेरा बच्चा नीचे आ
ढाई घंटे से लगे थे क्योंकि हमारी शॉर्टेज ऑफ गैस है तो बीस मतलब कुछ टाइम के लिए चली गई थी। तो ये गाजर हमारी रेडी हो गया और अब हम इसको प्लेटर में निकालते हैं। मज़ेदार सा गाजर का मुरब्बा, झटपट सा, बड़ी इजी सी आसान सी रेसिपी है और ये हेल्दी भी बहुत होता है। ये आँखों के लिए, सर के लिए बड़े फ़ायदेमंद है।
मैं कह रही हूँ दादा ऊपर से आते हैं फिर उनसे पूछती हूँ ज़ैनब फिर ज़ैनब की चीज़ी खा।
तो आप भी बनाएं, ज़रूर ट्राई करें, बच्चों को दें, बच्चे शौक़ से खाते हैं जो मीठा, वो बहुत मतलब मज़े लेके खाएंगे।
हम्म।
तो उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक और शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में लगे हुए बेल के आइकन को भी ज़रूर प्रेस किया करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। इंशाअल्लाह एक और रेसिपी के साथ आपसे मिलूंगी। जब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।